हेलो दोस्तों, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल GK Notebook में। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को दो बातें कहना चाहता हूं। आप लोगों को हैप्पी टीचर्स डे, और जिन्होंने भी कल मुझे विश किया था कमेंट बॉक्स में, उनको भी थैंक यू वेरी मच, ठीक है। और दोस्तों दूसरी बात, आप लोग का जो रिमाइंडर वाला जो मेल आ रहा है, ठीक है, बहुत स्टूडेंट को मेल आ रहा है TATA APPRENTICE के लिए, और रिमाइंडर वाला जो डेमो टेस्ट है उसका रिमाइंडर वाला, तो आप लोग उसके लिए टेंशन नहीं लीजिए। जिन्होंने अगर दे दिया है डेमो टेस्ट तो उनको टेंशन लेने की बात नहीं है, वो इसीलिए भेजा जा रहा है कि अगर कोई स्टूडेंट भूल गया है डेमो टेस्ट देना तो उनके लिए आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपने टेस्ट दे दिया डेमो टेस्ट तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिए जितना भी मेल आ रहा है। तो दोस्तों अब बात करते हैं वीडियो के बारे में। तो मैं आप लोग को आज के वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है। और इसी तरह आप लोग के लिए कुछ साइंस के क्वेश्चन भी सॉल्व करवाऊंगा एक दो दिन बाद, और उसके बाद मैं आप लोग को जो जीके का और या फिर इंग्लिश का, इस तरह से आप लोग को एक सेट को पूरा तरह से कंप्लीट करवा दूंगा। बट मैथ में पूरे तीस क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे क्योंकि तीस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करना और आप लोग को सॉल्व करवाना बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। लेकिन मैं आप लोग को साइंस के लिए पूरा तीस क्वेश्चन और जीके का और इंग्लिश का पूरा एक सेट की तरह आप लोग को सॉल्व करा दूंगा, ताकि आप लोग को पता चले कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जो भी क्लासेस की वीडियोस डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो दोस्तों पहला आप लोग का क्वेश्चन दिया हुआ है एपी से रिलेटेड, ठीक। यहाँ पे आप लोग का फर्स्ट टर्म दिया हुआ है 91 और लास्ट टर्म दिया हुआ है 110। और यहाँ से अगर आप लोग देखेंगे 91 से 110 तो टोटल जो आप लोग का नंबर यानी कि एन बनेगा वो 20 बनेगा। तो हम लोग को यहाँ पे इसका सम पूछ रहा है, ठीक है। तो हम लोग का एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस ए एन, ठीक है। ए क्या होता है हम लोग का फर्स्ट टर्म और ए एन जो है हम लोग का वो लास्ट टर्म। तो इस तरह से हम लोग क्या होगा, हम लोग एस एन निकालेंगे तो हम लोग का एन जो है ट्वेंटी था तो ट्वेंटी बाई टू और ब्रैकेट में ए कितना है नाइन्टी वन और प्लस हम लोग का ए एन है वन हंड्रेड टेन। तो जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा हम लोग का दस मल्टीप्लाई दो सौ एक, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो हज़ार दस। तो ये हम लोग का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। सिंपली हम लोग यहाँ पे एस एन वाला फॉर्मूला लगा दिए, एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस ए एन, ठीक है। तो ये हम लोग का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी दो हज़ार दस। अगला क्वेश्चन, जब एक पूर्णांक एन को आठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल थ्री बचता है। तो मैंने आप लोग को इस तरह का पहले भी क्वेश्चन करवाया था, तो उसमें क्या बताया था कि आप लोग को एन जो है वो एट का मल्टीपल में मानना है, ठीक है। और वो भी आप लोग एट का जो मल्टीपल है वो पहले ही मानिए, यानी कि एट और यहाँ पे बोल रहा है शेषफल थ्री बच रहा है, तो हम लोग का क्या हो जाएगा एट प्लस थ्री, यानी कि हम लोग का जो पूर्णांक एन जो है इंटीजर जो है वो इलेवन हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, यदि सिक्स एन माइनस वन को एट से डिवाइड करें, यानी कि हम लोग का एन कितना आ गया इलेवन आ गया, तो सिक्स एन माइनस वन करेंगे क्या हो जाएगा six multiply eleven minus one, तो ये हम लोग का आ जाएगा सिक्सटी फाइव। और यहाँ पे हम लोग का बोल रहा है एट से डिवाइड करने पे, तो सिक्सटी फाइव डिवाइडेड बाई एट, तो इसको हम लोग सॉल्व करें तो हम लोग का जो रिमेनिंग है वो वन आ जाएगा, ठीक है। सिंपली हम लोग यहाँ पे एट प्लस थ्री कर दिया हम लोग एन जो है, क्योंकि बोल रहा है कि एट से डिवाइड करेंगे तो थ्री, तो देखिए अगर हम लोग इलेवन लेंगे तो उसको अगर हम लोग एट से डिवाइड करेंगे तो हम लोग का शेषफल जो है रिमेनिंग जो है थ्री आएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर दिया इलेवन को मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स एन से और माइनस वन, तो सिक्सटी फाइव आ गया, और एट से डिवाइड किए तो हम लोग का रिमेनिंग आ गया वन, तो right answer option number B.
अगला क्वेश्चन है पाँच और तेरह के बीच की सभी सम संख्याओं का एलसीएम क्या होगा, यानी कि आप लोग का इवन नंबर का बोल रहा है कि एलसीएम, तो यहाँ से देखिए आप लोग का सिक्स हो जाएगा, एट हो जाएगा, उसके बाद टेन हो जाएगा और फिर ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है, थर्टीन नहीं लेना है। तो हम लोग का जो एलसीएम निकालना है किसका निकालना है, सिक्स, एट, टेन और ट्वेल्व, तो इसका हम लोग एलसीएम निकाल देंगे तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी। तो राइट आंसर है option number A one twenty. अगला क्वेश्चन दी वैल्यू ऑफ, तो यहाँ पे आप लोग को ये बोडमास लगाना है, इसमें इसको आप लोग को सिंपली सॉल्व करना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर वाला को सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट में भी पहले जो डिवाइड है उसको, तो यहाँ क्या है three point two divided by zero point eight, तो इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो ब्रैकेट में क्या हो गया हम लोग का फोर मल्टीप्लाई फाइव, तो यहाँ से ये क्या आ गया ट्वेंटी हो गया, ठीक है। अब बाहर वाला को सॉल्व करेंगे three multiply four by six, तो फोर बाई सिक्स को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा टू बाई थ्री हो जाएगा, यहाँ से फोर और ये सिक्स है, तो इसको हम लोग जब काटेंगे तो क्या हो जाएगा टू बाई थ्री, और जब three multiply two by three करेंगे तो क्या हो जाएगा थ्री थ्री कट जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग का प्लस के बाद सिर्फ बचा टू, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आ गया four point five minus twenty plus two, उसके बाद जब हम लोग इसको सॉल्व करें तो माइनस थर्टीन पॉइंट फाइव आ जाएगा, राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। सिंपली हम लोग ब्रैकेट वाला को सॉल्व किए, उसके बाद प्लस और इसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व किए तो ये आ गया हम लोग का टू, उसके बाद हम लोग सॉल्व किए फोर पॉइंट फाइव माइनस, तो यहाँ आ गया हम लोग का राइट आंसर ऑप्शन नंबर है माइनस थर्टीन पॉइंट फाइव। अगला क्वेश्चन है छः मेज और बारह कुर्सियों का मूल्य जो है ये सात हज़ार आठ सौ रुपये है, खरीदी गई। एक मेज का अगर औसत मूल्य सात सौ पचास रुपये है तो एक कुर्सी का, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। हम लोग को यहाँ पे मेज का एक मेज का मूल्य दिया हुआ है सात सौ पचास रुपये, लेकिन कुर्सी का नहीं दिया हुआ। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको सिंपली इक्वेशन के रूप में सॉल्व कर देंगे। हम लोग को यहाँ पे बारह कुर्सियों का नहीं पता, तो हम लोग मान लेंगे कि कुर्सियों का मूल्य कितना है एक्स है, तो यहाँ क्या हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई सात सौ पचास रुपये, क्योंकि एक टो का दाम है सात सौ पचास, सिक्स मल्टीप्लाई सात सौ पचास plus twelve into x equal to seven eight double zero. तो यहाँ से जब हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ट्वेल्व एक्स आ जाएगा थर्टी थ्री हंड्रेड, और जब हम लोग थर्टी थ्री हंड्रेड को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा two seventy five rupees. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। सिंपली हम लोग यहाँ पे इक्वेशन को यहाँ पे सॉल्व कर दिए। यहाँ पे हम लोग का सिक्स मेज का मूल्य दिया होता है सात सौ पचास रुपये करके, तो सिक्स मल्टीप्लाई सात सौ पचास plus twelve x equal to सात हज़ार आठ सौ। तो यहाँ से हम लोग आंसर निकालिए, right answer option number B दो सौ पचहत्तर रुपये। अगला क्वेश्चन, दो संख्या तीन अनुपात चार के अनुपात में उनमें से प्रत्येक को तीस बढ़ाने पर अनुपात नाइन इस टू टेन हो जाता है, तो इसमें से संख्याओं का योग पूछ रहा है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे एक्स के रूप में मान लेंगे three x plus thirty divided by four x plus thirty equal to nine by ten हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा था कि थर्टी बढ़ाने पे नाइन बाई टेन हो जाता है। तो जब इसको इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो यहाँ से हम लोग का एक्स का वैल्यू आ जाएगा फाइव। क्वेश्चन में बोल रहा है कि हम लोग का संख्याओं का योग कितना होगा, तो three x plus four x यानी कि सेवन एक्स, और यहाँ पे हम लोग जो निकालें एक्स का वैल्यू कितना आया फाइव आया, यानी कि सेवन मल्टीप्लाई फाइव तो थर्टी फाइव हम लोग का option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। सिंपली हम लोग जो इक्वेशन बोला था three x plus thirty divided by four x plus thirty equal to nine by ten, तो एक्स आ गया फाइव, यहाँ दोनों का हम लोग का सम हो जाएगा सेवन एक्स, तो हम लोग का सेवन एक्स का वैल्यू हो जाएगा thirty five, option number A.
अगला क्वेश्चन ए इस टू बी दिया हुआ two is to five, B is to C दिया हुआ है फोर इस टू थ्री और सी इस टू डी दिया हुआ है टू इस टू वन। तो बोल रहा है कि ए सी डी। तो इस तरह का क्वेश्चन आप लोग को ज़रूर देखने मिलेगा एग्जाम में, ठीक है। ये आप लोग का रेशियो वाला क्वेश्चन, मैं आप लोग के लिए इसके एक ट्रिक बताता हूँ, ठीक है। आप लोग जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए, बस आप लोग ध्यान से देखिए क्या करना है हम लोग को। यहाँ पे हम लोग को दिया हुआ है चार इंटीजर दिया हुआ है, ठीक है, ए बी सी डी। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले ए बी सी डी का रेशियो लिख देंगे, ठीक है, ए बी सी डी। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, जहाँ पे हम लोग का ए का वैल्यू दिया, ए का वैल्यू यहाँ पे टू दिया है, बी का वैल्यू फाइव दिया है, बी का वैल्यू फोर दिया है, सी का वैल्यू थ्री दिया है, तो उसके जगह पे उसको नंबर को बैठाते जाना है, ठीक है। जैसे कि ए का वैल्यू टू दिया है तो हम लोग ए के नीचे लिखेंगे टू, बी का वैल्यू दिया है फाइव तो हम लोग लिखेंगे बी के नीचे फाइव। फिर यहाँ पे बी का वैल्यू जो फोर दिया हुआ तो फिर हम लोग जो बी का वैल्यू उसको फोर लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सी का वैल्यू थ्री है, उसी तरह डी का वैल्यू भी उस तरह वन वहाँ पे बैठा देंगे। अब देखिए दोस्तों, जो आप लोग का ब्लैंक जगह बैठ गया, ठीक है, जहाँ खाली जगह रह गया, वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, उसका जो नेबरिंग नंबर है उसको हम लोग रखेंगे। जैसे कि आप लोग देख लीजिए बी के बगल में आप लोग का खाली जगह है, ठीक है, सी और डी के लिए खाली जगह, तो बी आप लोग कितना है फाइव है, तो हम लोग का राइट साइड में भी क्या आएगा फाइव और फाइव, यानी कि सी के जगह पे भी फाइव और डी के जगह पे भी फाइव। उसी तरह जब हम लोग यहाँ पे देखिए अब फोर है, ठीक है, फोर है सेकंड वाला लाइन में देखिए, उसका हम लोग का लेफ्ट साइड में ए के जगह पे खाली जगह, तो वहाँ पर लोग फोर बैठा देंगे, ठीक है। जिसके बगल में जो खाली जगह रहेगा नेबरिंग नंबर्स को पड़ोसी नंबर जो रहेगा उसको बैठा देंगे। उसी तरह देखिए हम लोग का यहाँ पे सी के जगह पे क्या है थ्री है, तो हम लोग डी के जगह भी थ्री बैठा देंगे, ठीक है। उसी तरह हम लोग ए और बी के जगह पे टू टू बैठा देंगे थर्ड लाइन में। तो जब दोस्तों इस तरह हम लोग इसको पूरा बैठा देंगे तो फिर उसके बाद कुछ नहीं करना है, तीनों को हम लोग गुना कर देना है, ठीक है, मल्टीप्लाई कर देना है। ए के जगह पे जितने भी तीनों नंबर है टू है फोर है और टू है, तो उनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। फिर बी के जगह पे क्या है फाइव है फोर है और टू है, तो इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी हो जाएगा। उसी तरह सी को मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी हो जाएगा, डी को मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग पूछ किसका रहा था ए सी डी का, तो ए का कितना है सिक्सटीन है, सी का थर्टी है और डी का कितना है फिफ्टीन है। तो हम लोग का राइट आंसर आ गया option number D, sixteen is to thirty is to fifteen, ठीक है। सिंपली हम लोग बैठा देंगे सबको नंबर के नीचे और जो नेबरिंग पड़ोसी नंबर है उसको बैठा के मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हम लोग का ट्रिक है दोस्तों, इससे आप लोग इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए। तो right answer option number D. और दोस्तों अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन इसमें अगर समझ में नहीं आ रहा तो मैं आप लोग को यहाँ पे साइड में प्लेलिस्ट बता दे रहा हूँ मैथ्स का, इसमें आप लोग को पूरा ट्रिक बताया, पूरा प्रोसेस बताया सभी चैप्टर्स का, ठीक है। तो आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा तो आप लोग को और ईजी होगा क्वेश्चन को समझने में। अगला क्वेश्चन है ए बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक कमाता है तो बी ए से कितने प्रतिशत कम कमाता है। तो ये परसेंट का क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या करेंगे हम लोग को यहाँ पे बोला है ए बी से पच्चीस परसेंट अधिक कमाता है, तो हम लोग क्या करेंगे बी का जो इनकम है उसको हंड्रेड मान लेंगे, ठीक है। तो ए का कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट अधिक कमाता है तो ए का हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। अब बोल रहा है हम लोग का बी का आ गया हंड्रेड और ए का आ गया वन ट्वेंटी फाइव। आगे बोल रहा है तो बी ए से कितने प्रतिशत कम कमाता है, ए से बोल रहा है तो हम लोग जो डिवाइड में रखते हैं वो ए को रखेंगे, ठीक है। तो हम लोग का यहाँ पे क्या आएगा, दोनों का डिफरेंस कितना है ए और बी का ट्वेंटी फाइव का है, मल्टीप्लाई हंड्रेड, और ए से बोल रहा है कि ठीक है यहाँ पे हम लोग कंपैरिजन ए से करने बोल रहा है तो हम लोग ए का कितना था वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि twenty five multiply hundred divided by one twenty five. तो जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो right answer option number B.
सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जब हम लोग को यहाँ कंपैरिजन वाला क्वेश्चन आएगा तो हम लोग जिसका कम रहेगा उसको हंड्रेड मानेंगे, ठीक है। यहाँ पे बी का बोल रहा है तो बी का हंड्रेड मान लीजिए, ए का वन ट्वेंटी फाइव मान लीजिए, कंपेयर करने बोल रहा है ए से, तो यहाँ पे हम लोग का दोनों का डिफरेंस हो गया twenty five multiply hundred divided by one twenty five, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, एक संख्या के 62 परसेंट और 18 परसेंट का अंतर जो है 198 है, तो संख्या के 92 परसेंट और 56 परसेंट का अंतर। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग को सिंपली परसेंट को भूल जाइए, यहाँ समझ लीजिए आप लोग एक्स के रूप में, ठीक है, 62 और 80 इन दोनों के बीच का गैप कितना आ रहा है, 18x आ रहा है, 18x equal to one ninety eight दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग का एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक परसेंट का वैल्यू कितना आ जाएगा, डिवाइड करेंगे one ninety eight divided by eighteen, तो यहाँ से हम लोग का एक्स का वैल्यू जो है वो 11 आ जाएगा, यानी कि हम लोग का एक परसेंट का वैल्यू आ जाएगा 11। क्वेश्चन में फिर यहाँ बोल रहा है 92 परसेंट और 56 परसेंट, इन दोनों का डिफरेंस, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, 36 आएगा, तो 36 परसेंट कितना हो जाएगा हम लोग का, 36 मल्टीप्लाई 11, तो हम लोग का राइट आंसर आएगा 396, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। यहाँ पे सिंपली हम लोग को दोनों का डिफरेंस निकालना है, जो डिफरेंस है वो 198 के रूप में है, तो इन दोनों का डिफरेंस को भी सॉल्व करना है, तो ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी 396। अगला क्वेश्चन है, एक टेबल को ग्यारह सौ चालीस रुपये में बेचकर पाँच परसेंट का नुकसान होता है, ये आप लोग प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन है। पाँच परसेंट लाभ हासिल करने के लिए कितने में बेचना हो, तो मैंने आप लोग को बताया दोस्तों ट्रिक। देखिए आप लोग क्या बोल रहा है कि पाँच परसेंट का नुकसान हो रहा है ग्यारह सौ चालीस में बेचने, यानी कि ये क्या है, जो ग्यारह सौ चालीस है ये आप लोग का नाइन्टी फाइव परसेंट होगा, क्योंकि पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है, तो यानी कि ninety five percent equal to ग्यारह सौ चालीस रुपये। अब बोल रहा है कि पाँच परसेंट लाभ हासिल करने, यानी कि हम लोग को एक सौ पाँच परसेंट का वैल्यू पूछ रहा है, यानी कि हम लोग का नाइन्टी फाइव परसेंट है ग्यारह सौ चालीस रुपये, हम लोग को फाइंड करना है एक सौ पाँच परसेंट। तो यहाँ से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो एक सौ पाँच मल्टीप्लाई ग्यारह सौ चालीस divided by ninety five. Simply हम लोग जो सॉल्व करते हैं लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य वाला फार्मूला पे, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा बारह सौ साठ ऑप्शन नंबर ये, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है बारह सौ साठ रुपये। बस हम लोग को यहाँ पे बोल रहा है पाँच परसेंट का नुकसान हो रहा है, यानी कि नाइन्टी फाइव परसेंट जो है वो ग्यारह सौ चालीस के बराबर है और पाँच परसेंट का प्रॉफिट यानी कि एक सौ पाँच परसेंट पूछा। तो अगर प्रॉब्लम हो रहा हो दोस्तों समझने में तो आप लोग एक बार प्रॉफिट लॉस या परसेंटेज वाला वीडियो को आप लोग एक बार देख लीजिए तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर है बारह सौ साठ रुपये। अगला क्वेश्चन है, कुछ व्यक्ति एक कार्य को 84 दिनों में कर सकते हैं, ऐसे दुगने व्यक्तियों की संख्या उसी कार्य को आधा को कितने दिनों में करेंगे। तो इसमें आप लोग का जो एमडीएच वाला मैंने आप लोग को ट्रिक बताया था तो उससे बनेगा, ठीक है। यहाँ देखिए हम लोग को पहला पता नहीं है कि कितने लोग कर रहे हैं, तो हम लोग जो फार्मूला है वो क्या है, M one D one H one divided by W one is equal to M two D two H two divided by W two, ठीक है। यहाँ पे हम लोग का एक्स का वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है, कुछ व्यक्ति यानी कि एक्स मल्टीप्लाई डेज कितना है eighty four divided by one और उसके बाद इक्वल टू हम लोग को यहाँ पे बोल रहा है कि दुगने व्यक्ति यानी कि two x multiply D two, हम लोग को यहाँ पे डेज नहीं दिया हुआ है, डेज पूछ रहा है, तो हम लोग यहाँ पे यहाँ पे लिख देंगे डी टू और divided by one by two. यहाँ पे हम लोग को क्या बोल रहा है, उसी कार्य का आधा कार्य को, ठीक है, तो हम लोग जो वर्क है उसको आधा कर देंगे जो डिवाइड में, तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे दोस्तों तो eighty four x equal to क्या हो जाएगा, four x multiply D two, ठीक है। तो हम लोग को डेज पूछ रहा था, तो यहाँ से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग का एक्स का वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी वन।
तो राइट आंसर हो जाएगा option number A twenty one days ठीक है। सिंपली हम लोग यहाँ पे x multiply eighty four divided by one, क्योंकि हम लोग का वर्क जो है वन है, हम लोग का इक्वल टू में क्या करेंगे टू एक्स, क्योंकि हम लोग यहाँ पर बोल रहा है कि अब व्यक्ति जो है दुगने हो गए, हम लोग को डेज पूछ रहा है तो D two divided by one by two, क्योंकि हम लोग को बोल रहा आधा कार्य को। तो यहाँ से हम लोग एक्स का वैल्यू सॉल्व किया तो ये आ गया ट्वेंटी वन, तो राइट आंसर हो गया option number A twenty one. अगला क्वेश्चन, एक बस छः घंटे के लिए 25 मीटर पर सेकंड की गति से यात्रा करता है तो बस की तय की गई दूरी। तो यहाँ पे देखिए हम लोग को यहाँ पे आवर में दिया हुआ है और यहाँ पे स्पीड जो है मीटर पर सेकंड में दिया है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। इसको पहले 25 को मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग 18 बाई फाइव से, ठीक है। तो ये आ जाएगा आप लोग का किलोमीटर पर आवर में। तो इसको जब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे 25 मल्टीप्लाई 18 बाई फाइव, तो यहाँ से आ जाएगा 90 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। स्पीड जो हम लोग आ गया 90 किलोमीटर पर आवर। तो हम लोग का छः घंटे के लिए बोल रहा था तो 90 मल्टीप्लाई छः, ये आ जाएगा आप लोग का 540, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस ट्रैवल किया है किलोमीटर में 540 किलोमीटर, तो right answer option number C. अगला क्वेश्चन है, दो ट्रेनों की गति के बीच का अनुपात टू इस टू फाइव दिया है, यदि पहली ट्रेन पाँच घंटे में 350 किलोमीटर चलती है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हम लोग को यहाँ पे रेशियो में स्पीड दिया है, यहाँ पे हम लोग को टाइम दिया है, बोला 350 किलोमीटर चलता है पाँच घंटे में, यानी कि स्पीड क्या हो जाएगा 350 डिवाइडेड बाई फाइव, यानी कि कितना हो जाएगा यहाँ सत्तर हो जाएगा, ठीक है, सेवेंटी आ जाएगा। यानी कि जो टू रेशियो है ये हम लोग का सत्तर हो गया, तो वन रेशियो कितना हो जाएगा थर्टी फाइव हो जाएगा, फाइव रेशियो तो बोल रहा है कि दोनों का स्पीड कितना हो, दोनों ट्रेन का मिला, दोनों ट्रेन का स्पीड कितना है फाइव और टू है, तो दोनों का हो जाएगा seven, seven multiply thirty five. तो ये हम लोग का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी दो सौ पैंतालीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। दोनों को हम लोग को ऐड करने बोला, तो तो पहला का रेशियो दिया था टू और पहला का स्पीड आया था सत्तर, तो यहाँ से हम लोग का वन रेशियो आ गया थर्टी फाइव, दोनों को ऐड करने बोला क्योंकि बोल रहा है कि सम ऑफ स्पीड्स, तो यहाँ पे दोनों को ऐड किया तो सेवन हो गया, सेवन मल्टीप्लाई थर्टी फाइव, तो ये आ गया हम लोग का two forty five kilometre per hour, right answer option number C. अगला क्वेश्चन है कि सेक सेवन अल्फा, अल्फा यानी कि आप लोग थीटा समझिए यहाँ पे, seven theta plus twenty eight degree equal to cosec thirty minus three alpha यहाँ पे दिया हुआ है, थीटा दिया हुआ है। तो बोल रहा है कि यहाँ पे थीटा यानी कि वही अल्फा का वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पे हम लोग का जो दोनों का फंक्शन है सेक है यहाँ कॉसेक है, तो हम लोग क्या करेंगे एक फंक्शन को चेंज कर देंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे कॉसेक को चेंज करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे सेक नाइन्टी माइनस थीटा कर देंगे, इसको हम लोग को पूरा थीटा मान लेते हैं, ठीक है। Thirty degree minus three theta जो है इसको हम लोग पूरा थीटा मान लेते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा सेक नाइन्टी माइनस ब्रैकेट के अंदर thirty degree minus three alpha equal to हम लोग का ये हो जाएगा, ठीक है, sec seven alpha plus twenty eight degree. तो यहाँ पे हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा क्या, सेक से कट जाएगा दोनों, दोनों तरफ हम लोग फंक्शन को सेम कर दिए, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे seven alpha plus twenty eight degree और इसको जब हम लोग ब्रैकेट के अंदर जो सॉल्व किए हैं तो ये कितना हो जाएगा हम लोग का ninety degree minus thirty plus three alpha. तो यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो फोर अल्फा इक्वल टू आ जाएगा थर्टी टू डिग्री और अल्फा यानी कि वही थीटा इक्वल टू आ जाएगा एट डिग्री। तो हम लोग राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर है एट डिग्री, ठीक है। सिंपली हम लोग यहाँ पे इसको जो कॉसेक था इसको हम लोग सेक थीटा में चेंज कर दिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग सॉल्व किए तो ये आ गया राइट आंसर ऑप्शन नंबर है एट डिग्री।
अगला क्वेश्चन है, यदि एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 12 सेंटीमीटर तो उसका शीर्ष लंबाई यानी कि उसका अल्टीट्यूड क्या होगा? तो इसका फार्मूला होता है दोस्तों, आप लोग फार्मूला जो भी है मैथ से रिलेटेड सबको याद कर लीजिए, ठीक है। इसका फार्मूला होता है आप लोग का इक्विलेटरल ट्रायंगल का हाइट निकालने का root three by two multiply side, ठीक है। साइड तो सेम होता है सबका, तो यहाँ क्या हो जाएगा three by two multiply twelve, तो इसका जब हम सॉल्व करें तो ये आ जाएगा सिक्स रूट थ्री सेंटीमीटर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सिक्स रूट थ्री सेंटीमीटर। इसका फार्मूला होता है हाइट निकालने का root three by two multiply पर साइड, ठीक है, जो साइड का वैल्यू है ट्वेल्व सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, एक समचतुर्भुज यानी कि रोम्बस का क्षेत्रफल दिया और टू फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर, और यहाँ पे आप लोग को बोल रहा है कि पहला जो विकर्ण है लंबाई दूसरे से दुगनी है, तो यहाँ पे इसको हम लोग कैसे सॉल्व करें? देखिए हम लोग का जो रोम्बस का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, half multiply D one multiply D two होता है। तो ये हम लोग का क्या हो गया one by two, D one हम लोग मान लिए एक्स, तो डी टू हो जाएगा टू एक्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि लंबाई दूसरी से दुगनी है। तो यहाँ से क्या हो गया हम लोग का वन बाई टू और यहाँ पे टू एक्स था तो टू टू कट गया, एक्स स्क्वायर इक्वल टू आ गया टू फिफ्टी सिक्स, क्योंकि हम लोग का एरिया दिया हुआ था, तो ये जो हम लोग का एक्स स्क्वायर आ गया टू फिफ्टी सिक्स, तो एक्स आ गया हम लोग का सिक्सटीन, ठीक है, क्योंकि जो टू फिफ्टी सिक्स है ये सिक्सटीन का स्क्वायर होता है, तो एक्स आ गया सिक्सटीन। तो बोल रहा है कि हम लोग का अब बड़े विकर्ण की लंबाई, बड़े कितना है टू एक्स है, तो सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू, तो ये आ गया हम लोग का थर्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है। छोटे विकर्ण की लंबाई बोलते तो ये सिक्सटीन ही आ जाता, लेकिन बड़े विकर्ण की लंबाई बोला यानी कि टू एक्स बोला है, तो ये आ गया हम लोग का ये ऑप्शन थर्टी टू सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, एक घनाभ की यानी कि क्यूबॉइड का लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात दिया हुआ three is to four is to six, इसका वॉल्यूम दिया हुआ फाइव सेवेंटी सिक्स। तो इसका हम लोग का जो इसको मान लेते हैं थ्री एक्स, फोर एक्स और सिक्स एक्स, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं क्योंकि जो हम लोग का घनाभ का या क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होता है ये एल बी एच होता है, तो तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा सेवेंटी टू एक्स क्यूब हो जाएगा equal to five seventy six. यहाँ से एक्स क्यूब निकालेंगे तो ये हम लोग का आ जाएगा एट और एक्स निकल के आ जाएगा टू। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो थ्री एक्स था, फोर एक्स था और सिक्स एक्स था, तो सबका वैल्यू को पुट कर देंगे, तो हम लोग का एल आ जाएगा सिक्स, बी आ जाएगा एट और एच आ जाएगा ट्वेल्व। तो इसके बाद हम लोग को बोल रहा है कि इसका घनाभ की पूरी सतह का क्षेत्रफल क्या होगा, यानी कि टोटल सरफेस एरिया बोल रहा है, तो उसका फार्मूला क्या होता है two into L B plus B H plus H L. इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग टू ब्रैकेट में six multiply eight plus eight multiply twelve plus twelve multiply six, तो इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा फोर थर्टी टू। तो राइट आंसर हो गया option number C four thirty two centimetre square, ठीक है। पहले हम लोग यहाँ पे एल बी एच से निकाल दिए इसका वॉल्यूम जो था, तो यहाँ से हम लोग का एक्स का वैल्यू निकल गया। अब उसके बाद हम लोग जो टोटल सरफेस एरिया होता है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल two into L B plus B H plus H L, तो उसे निकाल दिया, तो ये आ गया हम लोग का right answer option number C चार सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope मैंने आप लोग को जो इंपॉर्टेंट मैथ्स के क्वेश्चन करवाए हैं वो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और जो भी अगर ट्रिक बताया वो अगर आप लोग को समझ में नहीं आया तो आप लोग वीडियो देख लीजिए मैथ्स का जो मैंने आप लोगों को पूरा क्रैश कोर्स के रूप में जो भी चैप्टर करवाया है वो आप लोग देख लीजिए, उसका प्लेलिस्ट भी मैंने बना दिया है, ठीक है। तो उसको आप लोग देख लीजिए तो आप लोग को जितना भी डाउट है ट्रिक का वो आप लोग को क्लियर हो जाएगा। और इसी तरह मैं आप लोग को साइंस का भी एक सेट पूरा करवा दूंगा और इंग्लिश और जीके का भी करवा दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जो भी क्लासेस के वीडियोस डालता हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.